नमस्कार दोस्तों, राधे राधे, कैसे हो आप सब? आई होप आप सब अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, बहुत बहुत खुश होंगे। Welcome to my new video. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी वास्तुशास्त्र के ये 27 नियम हमेशा याद रखें, आपके जीवन को बदल देंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। नंबर एक, बिस्तर के सामने आईना कभी न लगाए। नंबर दो, खाना खाने के बाद थाली में कभी हाथ न धोए। वास्तुशास्त्र के यह 27 टिप्स आपके घर को खुशहाल बना देगा। अपने घर के नल से पानी को टपकने न दे, इससे आपके घर में आर्थिक संकट आ सकता है। घर में टूटे फूटे बर्तनों का इस्तेमाल ना करें। नंबर तीन, छत पर रखे पानी की टंकी से पानी का रिसाव न होने दे, घर में नकारात्मकता ऊर्जा प्रवेश करती है। नंबर चार, वास्तु नियम के अनुसार ही पूजा घर बनवाएँ और किसी भी देवी देवताओं का एक से अधिक तस्वीर या मूर्ति न रखें। नंबर पाँच, तिजोरी में हल्दी की कुछ गांठें एवं चावल को पीले करके पीले वस्त्र में बांधकर रखें, इससे धन धान्य में वृद्धि होती है। नंबर छह, प्रतिदिन घर में सुबह शाम कपूर अवश्य जलाएँ, इससे सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है। नंबर सात, सप्ताह में एक बार गुरुवार को छोड़कर समुद्री नमक से घर का पोछा लगाए, घर में सुख शांति और समृद्धि बनी रहती है। नंबर आठ, घर में कहीं भी मकड़ी के जाले न बनने दे। नंबर नौ, घर में कहीं भी कचरा और जल का जमाव न होने दे। नंबर दस, घर के छत पर कूड़े, बाँस या टूटे हुए चारपाई न रखे। नंबर ग्यारह, कभी भी ब्रह्म मुहूर्त या संध्या काल में झाड़ू न लगाए और झाड़ू को हमेशा ऐसी जगह रखे जहाँ बाहर से आने वाले किसी भी अतिथि को दिखाई न दे। झाड़ू को बेड के नीचे कभी न रखे। नंबर बारह, घर के ईशान कोण एवं उत्तर दिशा को हमेशा साफ और खाली रखे। नंबर तेरह, वॉशरूम को हमेशा गीला ना रखे, इससे नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश करती है। नंबर चौदह, दक्षिण या पश्चिम दिशा को हल्का या खाली ना रखें, इससे करियर में स्थिरता के लिए शुभ नहीं माना जाता है। नंबर पंद्रह, घर की दीवारों में पर्दे या चादर में जामुनी, काले या फिर बैंगनी रंगों का प्रयोग न करें। नंबर सोलह, घर में सीढ़ियों को पूर्व से पश्चिम या उत्तर से दक्षिण की ओर ही बनवाएं, कभी भी उत्तर पूर्व में सीढ़ियां ना बनवाएं, इससे आपको आर्थिक नुकसान और स्वास्थ्य में हानि का सामना करना पड़ सकता है। नंबर सत्रह, घर के दीवारों या छत पर दरारें ना पड़ने दे, अगर ऐसा होता है तो उसे तुरंत ही भरवा दे। घर में दरारों का होना अशुभ माना जाता है।
नंबर 18, बिस्तर के सामने आईना कभी न लगाए क्योंकि सोते हुए व्यक्ति की परछाई बनना अशुभ माना जाता है। नंबर 19, अपने बेडरूम में किसी भी देवी देवता का तस्वीर या मूर्ति न लगाए। नंबर 20, बेड पूर्णतः लोहे का नहीं होना चाहिए, इससे आपको स्वास्थ्य हानि हो सकती है। नंबर 21, बेडरूम के बल्ब का रंग लाल नहीं होना चाहिए, नीले या फिर हरे रंग का बल्ब का ही इस्तेमाल किया जाना चाहिए। नंबर 22, फटे हुए बेडशीट, फटे हुए पर्दे या फिर फटे हुए तकिए का उपयोग ना करें। नंबर 23, रविवार के दिन कभी भी तुलसी माता को जल अर्पित ना करें। नंबर 24, बेडरूम के दरवाजे के सामने और छत के बीम के नीचे पलंग नहीं लगाना चाहिए। नंबर 25, बेडरूम में जूते, चप्पल, फटे पुराने या फिर आवाज़ करने वाला कोई भी सामान ना रखे, इससे घर में नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है। नंबर 26, खाना खाने के बाद थाली में कभी भी हाथ ना धोए, इससे माता लक्ष्मी रुष्ट होती है। नंबर 27, झाड़ू को कभी भी पैर न लगाए और ना ही झाड़ू को कभी खड़ा रखे। तो दोस्तों, यह थी आज की जानकारी। आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर मेरे चैनल पर न्यू हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा फ्रेंड्स। मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर फ्रेंड्स, जय माता दी।